नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और स्वागत है आपका हमारे खास अपडेट में। मैं हूं आपके साथ अभिलाष। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 12 जनवरी से वनडे सीरीज की शुरुआत होने वाली है, लेकिन उससे पहले जो सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है वो ये है कि सीओए यानी कि कमेटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर्स और bcci ने मिलकर ये फैसला लिया है कि दो मैच का बैन लगाया जा सकता है kl rahul और hardik pandya पर। kl rahul हालांकि प्लेइंग 11 का हिस्सा नहीं होंगे, लेकिन अभी भी उनको दो मैचेस जो है वो फेस करने पड़ेंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि hardik pandya प्लेइंग 11 का हिस्सा हो सकते थे, लेकिन उनको भी बैन किया गया है। बता दें आपको कि controversial reality show koffee with karan में ये दोनों पधारे थे अपनी सो कॉल्ड स्टड वाली इमेज बनाने के लिए, लेकिन उसके बाद इन्होंने कई ऐसे खुलासे कर दिए जो काफी ज्यादा अपमानजनक थे, आपत्तिजनक थे। लड़कियों को लेकर कई तरह की बातें की, लड़कियों को अपमानित किया और इस तरह से शायद खबर जो आ रही है वो यही है कि दो मैच का बैन दोनों ही खिलाड़ियों पर लग सकता है। हालांकि अब तक कंफर्म सोर्सेज से खबर नहीं आई है, लेकिन अगर बैन लगेगा तो करीब दो मैचेस का बैन लगेगा और बैन लगना बहुत ज्यादा जरूरी है इन पर, क्योंकि अगर बैन नहीं लगेगा तो ये खिलाड़ी सुधरेंगे नहीं। हालांकि bcci और सीओए अब मिलकर यह भी प्लान कर रही है कि बाकी खिलाड़ियों को अब रियलिटी शोज में जाने का मौका नहीं दिया जाएगा। बता दें आपको कि चीयर लीडर्स को लेकर काफी अपमानजनक बातें दोनों ने कही, उसके बाद अ, अपनी जो निजी जिंदगी है उसमें वो लड़कियों के साथ क्या करते हैं, इस तरह की बातें कहीं जो हम कैमरे के सामने नहीं कह सकते। तो इस तरह की जब खबरें सामने आती हैं तो यहाँ पर फिर सा, सामना करना पड़ता है बाकी चीजों का भी। और अब hardik pandya और kl rahul पर जो है वो बैन लग सकता है दो मैचेस का। kl rahul ने भी अपने आप को डिफेंड तो किया, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि वो रात भर शराब के नशे में जब सुबह आए और आकर उन्होंने शतक जड़ा, उनको रिग्रेट जरूर हुआ। उन्होंने डिफेंड जरूर किया अपने आप को शो में, लेकिन hardik pandya की जबान फिसलती चली गई और दो मैच का बैन जो है वो इन पर लग सकता है। फिलहाल अगर देखा जाए तो उन्होंने कई तरह के रिमार्केबल कमेंट कर दिए और उन्होंने ड्रेसिंग रूम के अंदर की भी कई सारी बातें बता दी, रात की पार्टीज के बारे में बता दिया जो कॉन्फिडेंशियल होना चाहिए, या फिर जो कई टीम मैनेजमेंट के अंदर की जो बातें होती हैं वो भी उन्होंने खोल के रख दी और पूरा भारतीय क्रिकेट इससे शर्मसार हुआ है। हर कोई यही कह रहा है कि hardik pandya और kl rahul पर बैन लगना चाहिए। हालांकि बैन चार से पांच मैच का लगना चाहिए था, लेकिन अभी जो अपडेट आ रही है वो यही है कि इन पर दो मैचेस का बैन लग सकता है। फिलहाल इस खास अपडेट में इतना ही। पूरी अपडेट आप तक लेकर हाजिर होंगे। फिलहाल हमें दे दीजिए इजाजत।